Hello everyone, welcome to my youtube channel world of Vicky Suman. मैं हूँ सुमन और आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वेज चाउमीन की रेसिपी। तो आप देख ही सकती हैं फ्रेंड्स, कितनी सुंदर दिख रही है मेरी वेज चाउमीन। खाने में उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो मैंने इसे किस तरीके से बनाया है वो दिखाती हूँ आपको। वेज चाउमीन बनाने के लिए हमें चाहिए noodles, soya sauce, tomato sauce, chowmein masala. Vegetables में मैंने लिया है यहाँ पे गाजर, बीन्स, पत्ता गोभी, स्लाइस किए हुए प्याज, शिमला मिर्च, बारीक कटे हुए अदरक और मिर्च। तीन अंडे मैंने लिए हैं, नमक और रिफाइंड ऑयल। यहाँ सलाद के रूप में मैंने लिया है बारीक कटे हुए प्याज, गाजर और खीरा। अब मैं आपको बताती हूँ चाउमीन बनाना किस प्रकार से है। इसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में पानी गर्म कर लिया है। पानी अच्छे से गर्म होना चाहिए फ्रेंड्स, इसके बाद ही मैं इसमें कुछ ऐड करना है। पानी अच्छे से गर्म है, आप देख सकती हैं फ्रेंड्स। अब मैं डाल रही हूँ नमक। इसके बाद मैं डाल रही हूँ दो चार बूंद रिफाइंड ऑयल। इससे नूडल्स एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। अब मैं डाल रही हूँ नूडल्स। नूडल्स मैंने यहाँ पे हक्का नूडल्स यूज़ किया है। ये नूडल्स खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है फ्रेंड्स। मैं यहाँ पे नूडल्स तीन पैकेट ले रही हूँ। अब इन नूडल्स को हमें थोड़ी देर तक बॉईल करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, नूडल अच्छे से बॉईल हो रहे हैं। नूडल्स को हमें ओवर कुक नहीं करना है। अगर ये ओवर कुक हो जाएगी तो ये स्टिकी हो जाएगी फ्रेंड्स, इसलिए बस इतना ही कुक करना है हमें। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ, बस इतना ही कुक करना है हमें। अब मैं नूडल्स के पानी को निकाल दूँगी। इसके बाद दूसरा एक ठंडा पानी लूँगी, उसके बाद उस पानी को भी नूडल्स से निकाल दूँगी और नूडल्स को अच्छे से छान कर रख लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पानी अच्छे से छान लिया है नूडल्स में। नूडल अब बिल्कुल भी फ्रेश दिख रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं दिख रहा है नूडल्स। तो ये डन हो चुका है। अब मैं आपको नूडल्स फ्राई करके दिखाऊंगी फ्रेंड्स। तो नूडल्स फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है। तो सबसे पहले मैं कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालूँगी और एग फ्राई करूँगी। मैं यहाँ पे Veg Noodles में एग भी ऐड कर रही हूँ। आप अगर एग नहीं खाती हैं तो एग स्किप कर सकती हैं। अब मैं थोड़ा सा तेल डाल चुकी हूँ कढ़ाई में। सारे अंडे तोड़ तोड़ कर इस तरीके से डाल देती हूँ।
अब अंडे को अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें और थोड़ी देर तक इसी तरीके से फ्राई करना है। बिल्कुल एग का भुजिया बनाना है हमें। अब मैं यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर रही हूँ। बस हमारा एक फ्राई हो चुका है फ्रेंड्स। अब हमें एक को एक प्लेट में निकाल लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब कढ़ाई में फिर से हमें रिफाइंड ऑयल ऐड करना है। अपनी सब्ज़ी के क्वांटिटी के अनुसार से आप रिफाइंड ऑयल ले लें। ऑयल अच्छे से हीट हो चुकी है फ्रेंड्स तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ बारीक कटे हुए अदरक और मिर्च। ये देखिए फ्रेंड्स, मिर्च और अदरक अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी स्लाइस किए हुए प्याज। प्याज को भी हमें बस थोड़ी देर तक फ्राई करना है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पत्ता गोभी। इसे भी हमें थोड़ी देर फ्राई करना है। पत्तों को भी थोड़ी देर फ्राई हो चुका है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्च। आप देख सकती हैं फ्रेंड्स, सारी वेजिटेबल्स को मैंने किस आकार में काटा है, आपको भी वैसे ही कट कर लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गाजर। अब मैं ऐड कर रही हूँ बीन्स। सारी सब्जियों को मैंने बारी बारी से डाला है ताकि सब्जियाँ अच्छे से भुन जाए। एक साथ सब्जियों को डाल देने से वो अच्छे से भुन नहीं पाएँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जियाँ धीरे धीरे भुन रही हैं। अब थोड़ी सी सब्जियाँ गल जाए, इसके लिए मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा नमक। और सब्जियों में एक अच्छा सा कलर आ जाए, इसके लिए मैं ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। सोया सॉस हमें बिल्कुल थोड़ा सा यूज़ करना है। अब अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर भून लिया है मैंने तो अब मैं ऐड कर रही हूँ नूडल्स।
अब हमें धीरे धीरे से अच्छे से मिक्स कर लेना है नूडल्स को सब्जियों में। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल धीरे धीरे इसी तरीके से आपको भी मिक्स करना है। तो अब आप देख सकती हैं फ्रेंड्स, नूडल्स और वेजिटेबल्स अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। बस इसी तरीके से लो फ्लेम पे हमें थोड़ी देर नूडल्स को फ्राई कर लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चाउ मिक्स मसाला। चाउ मिक्स मसाला डालने से बहुत ही ज़्यादा स्वाद बढ़ जाता है फ्रेंड्स। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकती हैं। अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें इसे भी। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। सोया सॉस हमें बिल्कुल थोड़ा सा ही यूज़ करना है। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सब कुछ अच्छे से फ्राई हो चुका है। बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अब जो मैंने एग फ्राई करके रखा था वो भी ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। अगर आप एग नहीं खाती हैं तो इसे स्किप कर सकती हैं, लेकिन अगर आप एग खाती हैं तो इसमें ज़रूर ऐड करें, इससे स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे नूडल्स बन के रेडी हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में नूडल्स। मैं आपको अब सर्व करके दिखाती हूँ। और मेरे नूडल्स बनाने का तरीका आपको पसंद आया हो फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह की वीडियोस बनाती रहती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो ये हो चुका है डन फ्रेंड्स। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप भी अपने घर पे इसी तरीके से नूडल्स बनाएँ और खाएँ और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है। तो बाय बाय फ्रेंड्स।